अगर मैं आपसे कहूँ कि सिर्फ पचास हजार इन्वेस करके सिर्फ तीन साल के अंदर एक करोर दो लाक बन सकते तो इसका अंचर सुने राज रदन ग्लोबर वायर लिमिटेट अगर आपने इस कम्पनी के सिर्फ तीन साल पहले शिर्फ हजार शेर भी अगर खरीद ले होती तो आज वो बढ़ कर 11,750 हो चुगी होती मतलब कि इस company ने सिर्फ 3 साल के अंदर shares को बढ़ाया है मतलब कि इस company ने सिर्फ 3 साल के अंदर company को bonus और company ने अपने shares को split किया है जिसके बज़े से इसके number of shares बढ़ रहे है मतलब कि सिर्फ bonus or split के बज़े से ही कि इसके number 1000 के 11750 हो गए मतलब कि इस company ने से 2019 में 4S to 3 का bonus announce किया था मतलब कि हर 3 share के बदले 4 share bonus देने का issue किया था तो इसके लिए इसके 1000 share बढ़कर 2350 हो गए और हाले में इस company ने 2022 में इस share को split किया था मतलब कि इस company ने अपने face value को change किया था 1S to 5 ने मतलब कि अपने company का जो share price उसके तुखड़े के एते एक share के बदले 5 share मतलब कि हमारे जो share से उबढ़कर 11750 हो जाएंगे शिर्फ company के split के वज़े से मतलब कि सिर्फ 3 साल के अंदर इस company ने 1000 share के 11750 बना दी अगर हम इस 11750 share को राज रतन global wire limited के current share price पे multiply करेंगे तो राज रतन global wire का share अभी 870 चल रहा है मतलब इसका current price पे अगर हम उसको multiply करेंगे 870 तो इसका answer आएगा 1 करोड 2 lakh मतलब कि सिर्फ 3 साल के अंदर इस company ने 1 करोड 2 lakh कमा के दे शिर्फ 50,000 investment से और इस company ने सिर्फ bonus और split ने दिया इस company ने dividend भी दिया है तो चलिए यह भी calculate करके दिखते हैं इस company ने cash dividend के form में दिया है मतलब 2019 में इस company ने हर share के बदे हर share में 2 रूपए का dividend देने का announce किया था मतलब कि हमारे पाद 2019 में 2350 share थे अगर 2350 को 2 से multiply करेंगे तो यह 4700 रूपए शिर्फ dividend से एक साल में dividend से मिल गए और इस company में फिर 2 रूपए का dividend देने का announce किया 2020 में हमारे पाद share share थे 2500 अगर हम 2500 को 2 से multiply करेंगे इसका अंसर भी 4700 मतलब कि 2 साल के अंदर इस company 4700 4700 रूपए का dividend देया और इस company 2021 में dividend अनौंस किया 8 रूपए का मतलब कि हर share पे वो 8 रूपए का dividend देगी अब हमारे पाद share कितने 250 अगर हम 250 को 8 से multiply करेंगे तो इस कांसर आएगा 18800 यानि कि सिर्फ डेविडन से हमें 18800 रूपए 2021 केस में मिल गए और 2022 में 2022 में इस company ने फिर 2 रूपए का dividend अनौंस किया अब लेकिन अब हमारे पाद जो 2022 में shares बढ़के 11700 हो गए मतलब कि 11700 पर share पे अगर इसको multiply करेंगे तो इस कांसर आएगा तेविस 1500 मतलब कि सिर्फ 2022 में अभी 2022 में सिर्फ डेविडन से तेविस 1500 रूपए आचुके तागर इसा क्या calculate करेंगे 11700 मतलब कि सिर्फ डेविडन से हमें 11700 मिल गए और हमारी investment कितनी थी 50,000 और डेविडन से कितने मेले 11700 मतलब कि total हमारी cash जो है वो डेविडन से वापस आगे और एक करोर दो लाग हमने सिर्फ उसके bonus और spread के बज़े से तो दोस्तो इसे कहते power of compounding अगर आप भी stock market में invest करना चाहते हो तो इसके लिए एक dimate account के जरूत होगी तो इस वीडियो के description में आप stock का link दिया है आप वहाँ से इजी पास minute में अपना dimate account खुलवा सकते हो अगर आपको भी वीडियो पसन आया तो वीडियो के लाइक और चैनल को सब्सक्ड़ाइब जरू कर दें